हेलो फ्रेंड्स, जो आपको दिख रही है गाय, ये DislocationofStifleJoints, इस तरह के यदि आपके पशुओं में केस देखने को मिलते हैं, जिस तरह से किस तरह की अवस्था के अंतर्गत है, इस तरह के केस में आपके पशुओं को क्या Tretment करना चाहिए, कौन से इंजेक्शन लगवाने चाहिए, कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए, आज की वीडियो के अंतर्गत मैं डिटेल से बताऊंगा। यदि आपके पशुओं में DislocationofStifleJoint की यदि दिक्कत हो जाती है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या बचाव करना चाहिए, इस बीमारी का हो जाए तो आप क्या Tretment और कौन से इंजेक्शन powder Liquid दे करके पशुओं को बचा भी सकते हैं, वरना इस तरह की यदि स्थिति यदि आपके पशु में हो जाती है तो उन पशुओं की लगभग डेथ ही होती है होती है लेकिन समय ज़रूर लेता है, लेकिन उन पशुओं की डेथ हो जाती है, Tretment व प्रॉपर देखभाल नहीं होती है। तो इसलिए वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो ये आपको जो स्क्रीन पर जो आपको वीडियो में दिख रहा है, इस तरह की जो जिस प्रकार से दीवार पर छिपकली बैठी रहती है उस तरह की स्थिति ये पशु में हो जाती है। इससे क्या है कि आपका पशु सही अवस्था में नहीं रहता। तो इस तरह की कंडीशन हो तो उस पशु को पहले तो आप उसे सही स्थिति में ला करके बैठा देना चाहिए। जिस तरह से ये गाय है, इसी में भी इसी तरह की ए, स्टेज थी जो आपको वाइट में दिख रही थी, लेकिन इसको क्या किया गया कि इसको सही स्टेज में लाया गया, सही स्टेज में ला करके उनको सही स्थिति में बिठाया गया। अब इस तरह की स्थिति में बिठाने के बाद में क्या करता है कि पशु खाना पीना तो कर लेता है, कई पशु जुगाली भी कर लेते हैं, लेकिन कई पशु जुगाली भी नहीं कर पाते हैं और बैठे बैठे पशु क्या है कि गोबर है, पेशाब है, उनका ऐसे ही बाहर निकलता रहता है, यानी एक ही जगह पड़े रहते हैं। रही बात जो आपको एक गाय दिख रही है, इस गाय को पड़े पड़े कई दिन हो चुके हैं, कम से कम दस दिन इसको बीत चुके हैं और इसके खुर व जो नीचे का हिस्सा है वहाँ पर कीड़े भी पड़ चुके हैं। तो इस तरह के जो केस होते हैं उनमें यदि सही ध्यान नहीं रखा जाता, एक ही एक जगह रहते हैं तो उसके नीचे कीड़े पड़ जाते हैं और लंबी स्टेज के बाद यदि पशु खड़ा नहीं हो पाता है और उनकी मौत भी हो जाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत है तो सबसे पहले आपको जो यदि आपके पास जो नज़दीक पशु चिकित्सक है उनसे बुला करके आप उनका इंजेक्शन के तौर पर आपको सबसे पहले जो इंटालाइट आती है बोतल, इंटालाइट या रिंटोज, इनमें से आपको कम से कम दो लीटर आप पर डे के हिसाब से, यानी दो लीटर आपको पर डे लगातार पाँच दिन उस पशु को लगानी है। रही बात उसको इंटालाइट जो आती है उसके अंतर्गत जो इंजेक्शन है वो इंजेक्शन लेने हैं टोनोफोस, पंद्रह एम एल टोनोफोस लगवाना है और साथ साथ उस ई ड्रिप के अंतर्गत पंद्रह एम एल मिकोवेट अक्सल इंजेक्शन भी ज़रूर डलाना है। और साथ में उसमें ट्राइबीवेट इंजेक्शन भी, जो मल्टीविटामिन इंजेक्शन आता है B one B six and B twelve का, वह इंजेक्शन भी पंद्रह एम एल इस ड्रिप के अंदर डाल करके इस तरह के पशुओं को ज़रूर लगवाने हैं। वो भी लगातार पाँच दिन उस पशु को देते ही रहना है। ये तो आपको उसका Tretment करना होगा। साथ ही साथ कोई एनाल्जेसिक इंजेक्शन उस पशु को भी लगातार देना होगा। अब एनाल्जेसिक इंजेक्शन के तौर पर आप उसमें मेग्लूडाइन जो इंजेक्शन आता है वह इंजेक्शन प्रयोग लें ताकि अच्छा रिजल्ट मिले इस तरह के पशु में। तो 20 एम एल आप इंट्रावेनस, अच्छा रिजल्ट इंट्रावेनस मेग्लूडाइन इंजेक्शन जिसके अंदर साल्ट ऑफ फ्लूनिक्सिन मेग्लूमाइन, वह इंजेक्शन भी उस पशु को लगाएं ताकि यदि कोई प्रेग्नेंट पशु है, यदि उसमें कोई दिक्कत है तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। जो ये इंजेक्शन जो मैंने बताया ये प्रेग्नेंट पशु में भी यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत हो जाती है तो उसमें भी ये सभी के सभी जो इंजेक्शन है सेफ हैं, कोई उनका इस तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन ये Tretment लगातार आपको कई दिन करना पड़ेगा। रही बात यदि इन पशुओं को यदि जॉइंट यदि आप सेट भी करवा लेंगे किसी से भी, तो इसमें क्या होता है कि पशुओं का बॉडी वेट ज़्यादा होता है तो एक बार तो सेट हो जाएगा, लेकिन जैसे पशु खड़ा होगा तो वैसे ही क्या कि फिसल करके या थोड़ा सा भी चलने की कोशिश करेगा तो वापस वही स्थिति इन पशुओं में हो जाती है। तो इसमें बॉडी वेट ज़्यादा होने की वजह से इनमें क्या है कि इस तरह के केस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं, इनको सही करना बहुत ही मुश्किल टास्क होता है। तो इनके लिए जो मैंने जो इंजेक्शन है ये तो इनको लगातार देने देने, साथ साथ इस तरह के पशुओं को आप कैल्शियम जो पाउडर या Liquid कंटिन्यूटी स्टार्ट कर देना है, यानी Liquid कैल्शियम स्टार्ट कर देना है 100 एम एल पर डे के हिसाब से, क्योंकि जो इस तरह की दिक्कतें होती हैं वह आप यदि उनको कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस यदि उन पशुओं को यदि आप नहीं देंगे और जिस प्रकार से विटामिन्स के इंजेक्शन, तब तक ये पशु रिकवरी नहीं ले पाएंगे। तो कैल्शियम के इंजेक्शन साथ साथ जो एक इनको मिकोवेट अक्सल एक Liquid आता है वह भी 100 एम एल पर डे आप उन पशुओं को वह Liquid भी साथ में स्टार्ट कर दें, दे दिया अच्छा रिजल्ट लेना। वह Liquid उनको लंबे समय तक स्टार्ट रखें ताकि आपके पशुओं में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत न आए। जो जितने भी मैंने जो इंजेक्शन व ड्रिप बताई है वह लगातार उस पशु को Tretment करना है जब तक ये पशु खड़ा नहीं हो पाता या आपको लग रहा है कि पशु में जब तक एनर्जी नहीं आ पाती है तब तक ये इंजेक्शन उस पशु को लगवाने है। रही बात जो Liquid है वो भी उन पशुओं को देते रहना है।
और इनमें यदि इस प्रकार की यदि दिक्कत है, सबसे पहले इनको आपको क्या करना है, आप इनकी देखभाल आपको बहुत ज़रूरी है। जहाँ पर भी रखते हैं उन पशु की आप करवट चेंज करते रहें, उनको बैठने की स्थिति है वो सही करें। जिस प्रकार से आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये पशु आप सही स्थिति में बैठा है तो इस स्थिति में बिठाएं, ताकि यदि एक ही एक जगह नीचे रहेंगे तो वहाँ की जो स्किन है वो गल जाएगी। और धीरे धीरे क्या होता है कि वहाँ पर बैठे रहने पर इस तरह के जो डिसलोकेशन स्टिपल जॉइंट में डिजीज़ के अंतर्गत नीचे परत की जो स्किन है वहाँ पर वो गल जाती है और धीरे धीरे गलने के कारण वहाँ पर कीड़े पड़ जाते हैं। कीड़े पड़ने की स्थिति में वो पशु की स्थिति खराब हो जाती है और बाद में Tretment भी प्रॉपर देते रहेंगे। फिर यदि पशु खड़ा नहीं हो पाता है तो उनकी लास्ट में मौत ही होती है। कई पशु में एक महीना ले लेता है। जिस तरह से पशु कई ऐसे होते हैं जो खड़े होने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन उन्हें क्या है कि यदि प्रॉपर Tretment मिलता है तो वो खड़े भी हो सकते हैं, क्योंकि कई बार उनमें एनर्जी इस तरह की आ जाती है जिससे क्या है कि वो पशु को प्रॉपर जो मैंने इंजेक्शन बताए हैं, जो Liquid बताए हैं, वह उन पशुओं को देते रहें, ज़रूर आपके पशुओं को रिजल्ट मिलेगा। रही बात इंजेक्शन भी दे जो हैं वो लगवाने आपको अपने पशु चिकित्सक के द्वारा ही हैं। यदि आपको इस तरह की यदि मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको आने वाले समय में ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से कई पशु में हिप जॉइंट हो जाता है, डिसलोकेशन ऑफ हिप जॉइंट, उनमें पशु में भी इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है तो उनमें भी ये Tretment किया जाता है। रही बात इस तरह के पशुओं को आप यदि आप थोड़ी हल्दी भी यदि खिलाएंगे तो भी आप जिस प्रकार से 20 से 30 ग्राम पर डे के हिसाब से इन पशुओं को हल्दी भी साथ में देते रहें, ताकि पशुओं में थोड़ी एनर्जी और एंटीऑक्सीडेंट बने, ताकि आपका पशु एनर्जी ले और खड़े होने की कोशिश करे। लेकिन जहाँ तक हो सकता है आपको इस तरह के केस में आपको बेगार करनी होती है, तभी ये पशु सेफ रह सकते हैं, वरना इनमें लगभग डेथ ही होती है।